फ्रेंड नमस्कार, आज हम एक नया रेसिपी लेके आए हैं। ये रेसिपी बच्चे, खिलाड़ी और navratri में भी खा सकते हैं। तीनों को बहुत ही फायदा करेगा फ्रेंड। यह एक, यह शरीर के लिए बहुत ही अच्छा है और एनर्जी दायक है फ्रेंड। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड आज हम बनाएंगे honey potato. तो इसके लिए लिए हैं देखिए अखरोट छः से सात आठ निकाला हुआ फ्रेंड, काजू आठ दस पीस की टुकड़ा, बादाम सात आठ पीस, मूंगफली फ्रेंड, और केसर के दो तीन पत्ते और हनी और स्वीट पोटैटो 500 ग्राम, जिसको हम, हमने बॉयल करके फ्रेंड और छिलके उतार लिए हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं स्वीट पोटैटो। हाँ देखिए फ्रेंड, ये हमने बॉयल कर लिए हैं कुकर में, दो से तीन, दो सीटी ही लगा लीजिएगा फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, इसमें मूंगफली, काजू, ये सारे के पेस्ट बना लेंगे फ्रेंड, और बड़ा बादाम, अखरोट। ये बहुत ही हेल्दी खाना है फ्रेंड, जो बच्चे खेलते हैं उसके लिए तो बहुत ही लाभदायक है फ्रेंड। प्लेयर के लिए तो बहुत ही हेल्दी खाना है फ्रेंड। और इसमें हम दूध को डाल के दूध के साथ इसको पीस लेंगे। फ्रेंड देखिए, अब आप इस तरह काट के, पतला पतला काट के, ये देखिए इस तरह काटते हुए सारे को आप इसी तरह थोड़ा पतला काट लीजिए। काट के अब हम एक बाउल में जो मिक्सचर पीसे थे फ्रेंड, अब हम उसमें मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड, इस तरह आप जो हमने काजू किशमिश और मूंगफली पीसे थे उसमें आप इसको मिक्स कीजिए। पहले हम हनी को डाल लेंगे इसमें, ये देखिए, और हनी के साथ मिक्स कर देंगे और थोड़ा हनी सजाने के लिए रख देंगे फ्रेंड। इस तरह मिक्स करके अब हम ये स्वीट पोटैटो को भी काट के और डालेंगे। ये देखिए इस तरह। ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट व्यंजन है फ्रेंड, और साथ बच्चों के लिए और प्लेयर के लिए। तो ये बहुत हाई प्रोटीन, मिनरल, विटामिन सब कुछ है फ्रेंड इसमें, जो बच्चों को दिमाग और दिमाग तो बढ़ाएगा ही और शरीर को भी स्वस्थ रखेगा। तो इसी तरह आप सारे को काट के मिला लीजिए। अगर आपको फ्रेंड गाढ़ा लगता है तो थोड़ा और दूध मिक्स कर लीजिएगा फ्रेंड। देखिए फटाफट चलाते हुए फ्रेंड और हम इसको मिक्स करेंगे। ये navratri का स्पेशल डिश है फ्रेंड, ये navratri में भी खा सकते हैं। अब इसमें हम फ्रेंड थोड़ा सा ऊपर से भी हनी डालेंगे। हनी फ्रेंड बच्चों को, बच्चों को अभी सर्दी में सर्दी खांसी जुकाम सारे चीज़ों से बचाएगा और बॉडी को गर्म रखेगा और और शरीर में ताकत देगा फ्रेंड, तुरंत एनर्जी लाता है फ्रेंड हनी। इस तरह फ्रेंड आप थोड़ा हनी और डाल लीजिए और सर्व कीजिए फ्रेंड। इसमें दो धागे, दो तीन धागे उस वो केसर का डाल लीजिएगा फ्रेंड, ताकि इसका टेस्ट जो है और अच्छा है और उसमें खुशबू बहुत देखते ही खाने का मन करने लगे, खुशबू बहुत अच्छा आया है फ्रेंड। और चलाते हुए अब आप इसे सर्व कीजिए फ्रेंड।
फ्रेंड, अगर स्वीट पोटैटो का रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अपना अनुभव jhatpat chatpat gharelu dish में शेयर कीजिए। फ्रेंड, ये बच्चों के लिए स्पेशल रेसिपी रेसिपी है जो navratri में भी खाया जा सकता है, बच्चों को भी खिलाया जा सकता है। फ्रेंड, जो बच्चे मीठा खाते हैं उसके लिए तो बहुत ही लाभदायक है और बच्चों के हेल्थ के लिए खिलाइए ताकि बच्चे स्वस्थ रहें। फ्रेंड, नमस्कार।